कि अधिया गड़ा ऐसा भरना कि दुबारा फिर ना टूटे अरे सर इतने कम ध्याड़ी और मटेरियल में जमना एक्सवास फे थोड़ी बना देंगे अधिया कोई नहीं परतो तेरा काम थोड़ी है इसे टाइम बेस कर रहा है चल लेट हो रहा है भाई एक आयस की जो गए शुरू हाथा है और सुन कि फिलॉसफी जो मुच जाल एक्जाम कैसे किर करना उस परे लेब है तुन के निग्साम की बात है डेक मेरी हमेशा एक प्रोब्म में हर प्रोब्म में बहुत करता था जैना हां अ करेक्ट और सबको लगता था मैं नेगिटिव हूँ और देंग भैस सम्झागा, मैंने ना खुद पर के स्टेडी की और यह रिलाइस किया, कि I could always identify the problems. Yes, बर उतना काफी नहीं. अगर मुझे आइस बनना है, तो मुझे एक कतम आगे जाना पड़े. मुझे उन प्रॉब्म्स को सॉल्ट भी तो करना पड़ेगा. तभी तो चीज़े बदलेंगी, सिस्टम बदलेगा, बुरॉक्राइसी का परपस सॉल्ट तभी तो होगा भाई. बट यह सब करने का मोटिवेशन कहां से आएगा? बता, तो यहां काम आती है positive approach, towards results. अंकल के साथ एक्स्परिमेंट करके मुझे रही चो सौझना है यार. Positive approach से चीज़े बदलती हैं. तू गलत है, घुरी? I can't fake it in exam. I can't. Or in interview. मुझे अगर आयस बनना है, तो attitude मेरे अंदर होना जोगा. Positive approach मेरी personality में होगी, तो exam में अपने आप चमकेगी. और पता है, मुझे ज़ता हम सही में समझ में आगए कि मुझे आयस क्यों मने. क्यों? क्योंकि मुझे मैं potential है, मैं change ला सकता हूं. किसी में खास बात यह नहीं होती है, भाई, कि वो positive change लाना चाहता है. खास बात यह होती है, कि वो positive change ले आपाँ. See, this is the change. गड़ा भर गया है. और आयस मन के भी तो भी नहीं करना है, ना? जो problems है, वो पेपर में थोड़ी है. जो यह सब करके टाइम बेस कर रहा है, तेरे से बड़ा बेवकूफूरे, राजयन देरवर देखा नियुका नियुका भाई. Smart भी है. जो अब आप सही बाद के रहा है, गलत टाइम पर के रहा है, बड़ सही बाद बोल गया है. अब जाल यार लेट हो रहे है. तक रगवेट कर रही है. जो बंदे पेमा को तो यह थे बहस्ते हा रहा है, पैयार. यह तो नोट शेर कले करना है भाई क्या हुआ? यह तो ने प्रफषड करना है संदीब चेंज तो तू लिया सकता है इस शोरे में ले आया तो हमाज में ले लिया होगा के श्टटी का कंक्लूजिन हाई यह तो तू बन रहा है हाँ? हाँ झाल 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 झाल